Good morning all of you आज हम अपना part 4 लालच का परी नाम जो कि लिये टॉल्स्ट्राय द्वारा लिखा गया है हमने इसको यहां तक कर लिया है अब हम आगे करेंगे रात्री में दीना के स्वागत में दावते हुई रात में क्या हुआ? दीना के स्वागत में दावत की गई बातों ही बातों में दीना ने सरदार से अपने आने का प्रियोजन बताया बातों ही बातों में दीना ने क्या किया? सरदार को भी बता दिया कि वो यहां किसलिए आया है उसने सरदार से कहा मैं चाहता हूँ कि जमीन के कागज भी पक्के बन जाए उसने सरदार से क्या बोला फिर कि मैं चाहता हूँ कि जो जमीन के कागज है वो भी पक्के बन जाए सरदार ने कहा इस काम में कोई मुश्किल नहीं होगी सरदार ने क्या बोला कि इस काम में कोई भी मुश्किल नहीं होगी क्यूंकि उनका मुंसी कश्बे में जाकर लिखा पड़ी करके कागच बना देगा क्यूंकि क्या करेगा जो उनका मुंसी है वो कश्बे में जाकर लिखा पड़ी के कागच तेयार करतेगा दीना ने सरदार से जमीन का दाम पूछा सरदार ने क्या किया सरदार से जमीन का दाम पूछा सरदार ने बताया हमारी जमीन का एक ही दाम है एक दिन का एक हजार रुपया सरदार ने क्या बोला कि हमारी जमीन का एक ही दाम है एक दिन का एक हजार रुपया एक दिन के एक हजार रुपे यह हिसाब तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है यह बताएं कि कितने रुपे में कितने एकर जमीन मिलेगी तो दीना को यह हिसाब समझ में नहीं आया कि एक दिन के एक हजार रुपे तो उसने यह पूछा कि यह बताएं कि कितने एकर जमीन हमें मिलेगी वो भी कितने रुपे में सरदार मुस्कुरा कर बोला हमारे यहां ऐसा ही हिसाब है सरदार ने मुस्कुरा कर क्या बताया कि हमारे यहां ऐसा ही हिसाब है दिन भर में पैदल चल कर तुम जितनी जमीन नाप लोगे वह तुम्हारी होगी सर्दार ने क्या बोला? कि दिन भर में पैदल चल कर तुम जितनी जमीन नाप लोगे वो क्या हो जाएगी? तुम्हारी हो जाएगी कीमत केवल एक हजार रुपे और जितना भी तुम चल के नाप के आ जाओ मतलब जितना भी तुम चल लो यानि नाप लो वो तुम्हारी हो जाएगी और ये काम अगर तुम एक दिन में करते हो तो एक दिन का एक हजार रुपे अगर दो दिन में तो दो हजार रुपे यह सुनकर दीना मन ही मन बहुत खुश हो गया ये बात सुनकर जो दीना था वो मन्हिमन बहुत खुश हो गया सरदार फिल बोला हमारी केवल एक शर्ट है फिर सरदार ने क्या बताई अपने एक शर्ट बताई शर्ट कैसी शर्ट दीना ने हैरानी से पूछा जिस जगह से तुम चलोगे सूरट ढलने से पहले के पहले तुम्हें उसी जगह पर वापस लोटना होगा तो दीना ने हैरानी से पूछा कि आपकी क्या शर्ट है तो सरदार ने बताया कि जिस जगह से तुम चलना शुरू करोगे सूरट ढलने के पहले तुम्हें उसी जगह पर वापस लोटना होगा यदि तुम सूरट ढ़लने के पहले वापस नहीं आ सकोगे तो तुम्हारे पैसे तुम्हें वापस नहीं किये जाएंगे दीना ने कहा मुझे शर्ट मनजूर है तो सर्दार ने क्या शर्ट रखी कि वो जहां से चलना शुरू करेगा वहीं उसे सूरट ढ़लने से पहले आना होगा और अगर वो नहीं आ पाएगा तो उसने जो पैसे जमा करवाए हैं एक हजार रुपे एक दिन के वो उसे वापस नहीं मिलेंगे तो दीना ने शर्ट को क्या किया मनजूर कर लिया रात में दीना बिस्तर पर लेटा तो उसे नीन नहीं आ रही थी जब रात में बिस्तर पर लेटा दीना तो उसे नीन नहीं आ रही थी क्यों नहीं आ रही थी वह अगले दिन की कलपनाओं में खो गया उसे अगले दिन की कलपनाएं वो कर रहा था यानि अगले दिन के बारे में सोच रहा था यह सोचने वैं सोचने लगा दिन भर में 60 किलोमेटर जमीन तो बड़ी आसानी से चल लूँगा क्योंकि आज कल तो दिन भी लंबे होते हैं उसने क्या सोचा कि वो दिन भर में 60 किलो मीटर जमीन तक वो आसानी से चल देगा क्योंकि आज कल क्या होते हैं दिन भी लंबे होते हैं अच्छी किस्म की जमीन पर खेती करूँगा और घटिया जमीन बेच दूँगा उसने क्या सोचा कि अच्छी किस्म की जमीन है उस पर खेती करेगा और जो घटिया किस्म की जमीन है उसे बेच देगा कुछ जमीन बटाई पर दे दूँगा, कुछ बैल खरीद लूँगा, दो चार नौकर चाकर भी रखने वड़ेंगे फिर का देखते देखते मेरे दिन भी बदल जाएंगे तो दिना ने क्या सोचा कि कुछ जमीन को क्या करेगा, वो बटाई पर दे देगा यानि कि किसी को उस पर खेती करने के लिए दे देगा और उनसे पैसे ले लेगा इसके बदले कुछ बैल भी खरीद लेगा और दो चार नौकर चाकर भी रखेगा फिर क्या देखते ही देखते उसके दिन बदल जाएंगे ऐसा वो सोच रहा था आगे क्या हुआ वो हम नेक्स क्लास में करेंगे ठीक है थैंक्यो फॉर लिस्निंग में